Israr Ahmad एक पाकिस्तानी इस्लामी धर्मशास्त्री, दार्शनिक थियोलॉजियन और इस्लामिक विद्वान थे। क्या आपने डॉक्टर Israr Ahmad के वो बयान लेक्चर सुने हैं जिनमें उन्होंने बताया है कि मुस्लिमों के खिलाफ कौन साजिश करता है, क्यों करता है, कौन है इस्लाम के बड़े दुश्मन, इल्लुमिनाती, यहूदी, इजराइल और क्यों मुस्लिम वर्ल्ड को ये लोग खत्म करना, मुसलमानों की धार्मिक पुस्तकों, सिद्धांतों, religious books, principles, traditional culture, पारंपरिक संस्कृति जैसे पर्दा पहना जाने वाला परिधान, बुर्का आदि को मॉडर्न आधुनिक के नाम पर बदलना चाहते हैं। इन सभी लोगों की चाल, साजिश को आसान भाषा, सिंपल लैंग्वेज में समझाया है। अपने बयान, भाषण आदि के जरिए आप डॉक्टर Israr Ahmad के बयान यूट्यूब से भी देख सकते हैं। डॉक्टर Israr Ahmad ने इस्लाम के बारे में अपने गहन ज्ञान और जटिल धार्मिक अवधारणाओं को सरल तरीके से व्यक्त करने और समझाने की अपनी क्षमता के लिए प्रसिद्धि प्राप्त की, जिसने व्यक्तिगत रूप से और विभिन्न मीडिया प्लेटफार्मों के माध्यम से बड़े दर्शकों को आकर्षित किया। इसके अतिरिक्त कुरान की शिक्षाओं को गहराई से समझने और समकालीन समय में उनके व्यावहारिक अनुप्रयोग पर उनका जोर दुनिया भर के कई मुसलमानों के साथ प्रतिध्वनित हुआ। Israr Ahmad का सबसे महत्वपूर्ण योगदान इस्लामी विद्वता और शिक्षा के क्षेत्र में था। उन्होंने अपना जीवन कुरान और इस्लामी सिद्धांतों के अध्ययन और शिक्षण के लिए समर्पित कर दिया, जिसका उद्देश्य लोगों की उनके विश्वास के बारे में समझ को गहरा करना था। उनके व्याख्यान, किताबें और टेलीविजन कार्यक्रम दुनिया भर के लाखों मुसलमानों तक पहुंचे।